Hello students, today I will discuss the biology of 12th class, so in 12th class, in your class, chapter 2 is going on, in chapter 2, I am teaching you about the pistil, I am teaching you about the pistil, I am teaching you about the pistil, and I am learning about the pistil, कि इस चिल निवाइट हो थी प्री पार्ट्स में आगे वाला पार्ट्स होता है इस्टिग्मा होता है बीज का सिलेंडर पार्ट्स होता है वह इस्टाइल कहलाता है और लास्ट का बल्क लाइक जो इस्टेक्चर होती है वह ओवरी कहलाती है जैट इस पिस्टिली इस्टिग्मा स्टाइल और ओवरी अब इस्टिग्मा स्टाइल और ओवरी जो होती है ओवरी के अंदर ओवरी के लिए ओवरी इंसाइट दा ओवरी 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 ओवरी इंसाइट दा कि इंसाइट का ओवरी यह ओवरी ओवरी के अंदर होती है जब ओवरीन के इसके अंदर होती है तो कि अब प्लेंसीटा एलाइस इलाइस इलाइजिंग कि प्लेंसीटा कि सबत्के सके, क्याention, बाता एलाइस इलाइस कि मख Means कि डाहर कि खिल एंदर होती है कि दितकर तरय। बίसलनिक ट्शित लेंसी चैना होती है czę बुषtsकै कि झा है इसलाइस breaks लेंसे बल्याइस onume जएके समीए का जड़ वरी अंदर है, कि 1 सूर मुष। तो प्रिसेंटा होता है प्रीसेंटा होता है लोकेटेट इंसाइड तो विएंगे प्लेसेंटा होता है इंसाइड ता arising from the placenta are the Megasporengia are the Megasporengia commonly card ovules commonly card ovules the number of ovules in an ovary number of ovules in an ovary may be one may be one example we eat paddy mango we eat paddy mango too many papaya water melon orchid okay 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 प्लेसेंटा निकलता हुआ प्लेसेंटा निकलता हुआ प्लेसेंटा जो है इसको रेंगिया कहलाता है और कॉमली काड़ जिसको और भी बहुते हैं दश्वार को और में रखें से जगिए चैनी बहुत जिसको प्लेसेंट उस प्लेस रखेंगी थी खेंगिया जिसको और कॉला को दो प्लेसेंटा निकलता उत्काइब हुआ रखेंगा पहुता हैं